सब्सक्राइब तो यूट्यूब चानल और प्रेस्ट बेल आइकन टिकेट लेटिस अपडेट्स नश्कार में पिंटू शिंग्यादो आप सभी का स्वागत करते हैं नियूज लाइब में दोस्तो उत्तर पदेश के बाहु बली बिधायक मुखतार अनसारी के मले बेटे अबास अनसारी की मुश्किले हर रोज बढ़ती नजर आ रही है रविवार को अबास अनसारी के सरकारी बिधायक अवास पर दारूल सफा नम्मर 107 में यूपी पुलिश ने चापे मारी कर दी वह MP, MLA, Special Court के आदेश के बाद कई दिनों से फरार चल रहे थे ADCP उत्तर अनिलियादों ने बताया कि लगन और पुलिश ने शुभास पर बिधायक अबास अनसारी के सरकारी आवास पर छापे बारी की लेकिन वह वहाँ पर नहीं मिले इसके बाद पुलिश ने उनके दूसरे ठिकाने मेट्रो शिटी अपार्ट पेंट और डॉली बाग स्थित फ्लैट में भी चापे मारी की चापे मारी में शामिल इस्पेक्टर केशुक मरतिवारी को बताया कि अबास अनसारी के खिलाफ कोट ने गिरफतारी का वरन चारी किया है और 10 अगस तक कोट में पेश करने का आदेश मिला है इससे पहले स्पेसल कोर्ट ने 27 जुलाई तक कोर्ट पेस होने का वक्त दिया था जिसके बाद उनके वकील ने कोर्ट में अगरिम जमानत याची का दाखिल की थी जिसे कोर्ट ने खारिस कर दिया इउपी पुलिस अबास अंसारी की खोज में गाजीपूर, मव और लखनावर समयत कईयने अस्थानों पर शापे मारी कर रही है ADCP ने सुबास पर बिदायक को पकड़ने के लिए चार टीमे जो हैं वो गठित की हुई है आखिरकार मामला क्या है? बहुसादर बिदायक अबास अंसारी पर एक लाइसेंस पर धोखा धड़ी से कई ससस लाइसेंस रखने का आरोग है 12 एक्टूबर साल 2019 को महानगर थाने के प्रिभारी अशोक कुमार शिंग ने अबास अंसारी के खिलाप रिपोर्ट दर्च कराई थी पुलिश के मुताबिक अबास अंसारी ने साल 2012 में गण का लाइसेंस लिया था पुलिश वालों को मौका दिया था कि 10 अगस्त तक जो है किसी भी तरीके से सुभासपा प्रमुक के बेटे जो सुभासपा से विधायक ओम प्रकास पार्टी के विधायक जो अबास अंसारी है उनको गिरफतार करकर शलाखों के पीछे भाजा जाए लेकिन अभी नौ तारीक हो गए और अभी तक ओम प्रकास राजभर के विधायक अबास अंसारी कल कोई भी लेखा जो खा तयार नहीं है अब देखना दिल्चास होगा कि कल अब बास अंसारी कोट में सरेंटर करते हैं या फिर पुलीस उससे पहले गिरफतार कर लेती है खेर इस पर आपकी क्यारा है यहां में कमेंट वाक्स में बताईएगा तहने बाद लाक्स में बताईएवा ते झाल नहीं कर ले ले दोगस्टास है तो